नमस्कार दोस्तों मैं हूँ शिवाम आज किस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरह TVS Max 100, Suzuki Max 100 और TVS Deluxe को किस तरह मोडिफाई कर सकते हैं तो आज किस वीडियो में आपको पुरी काड़े खोल के बताऊंगा फिर पूरा फिटिंग करूंगा इसमें क्या के एक्स्राइड करूंगा तो पूरा वीडियो एंड तक देखिए थोड़ा भी मिस मत करिये का चलिए शुरू करते हैं तो यहां पर मैंने देख सकते हैं यहां पर मैंने टीवेस मैक्स हंड्रेड लिया है तो यह लगभए पंद्रह से बीस चाल पुरानी गाड़ी है चलिए इसको खोल देते हैं तो यहां भी आप देखते हैं हमारा जो पेट्रोल टेंक था उसको अमने निकाल देया सीड भी निकाल देए अपिछलिए पुरी गाड़ी जो इसको खोल देते हैं फोलने बाद मैं आपको बता हूँगा इसको पुरी तरह कैसे फिट करना है पिछलिए इसको बिना समय कव आपको खोल देते हैं करना है अपको बता हैं मेरे गारी दो में पूल दिये है अब ही अच्छी तरह से साफ करने बाद में अच्छी तरह से साफ करते हैं यहां पर देख सकते हैं हमारा इंजन इसके बाद हमारा शॉकर बाद हमारा चैचे जंपर जो जो इसमें यूस्फुल थे तो सभी को मैंने कलर कर दिया है तो यह मैंने मोडिफिकेशन किया तो इसका भी मैंने अलग से वीडियो बनाया ताकर आपने उसको नहीं देखा होगा तो आप उसकलिंग में वीडियो को डिस्क्रिप्शन दे दूगा तो वहां से जाके आप देख सकते हैं यह देख सेट में एक संडेड काई तो इसको मैंने थोड़ा मोडिफाइ कर रहा है जिससे लूग जो एमको थोड़ा बैटर मिलेगा इस तरह सारी मेट्रियल देख सक कर दो एमको ाीशन देख सकते हैं यह थेख सक्षलаст को थेख सेख सकते हैं से लाई जो एमटर देख सबी आफर इसने तरह से लाई रहां से दो ही बाईंग में महें का कर दो वह दो श्याए हれसा हुञ दो करना है तो यह पर देख सकते हैं मेरे अंडल बार लिये हैं तो मार्गरी में बहुत आइप के आप आप जो अच्छा लगता हो आप लगा सब्सक्ता हैं अभी किलाल में यह लगाने वालो इसमें ब्लेक में भी आता है, चली इसको फीट कर देता है क्यक्स कहें उक्त असना है उगा अप्छजी तो मेरे मिलन को शकर हैतो जुड़ फीट सब्सक्ता है तर था अन act, ने उसा जिए कि निविष स्टार कि में रिफ ग्रिप लिया हैं जो इसके आपर मैं लगाऊंगा इस कर एक्सेलेटरं के अपर तो कोई भी लगा सकते हैं इने लगाने वालो है टो यहां पे देख सकते ही घंडल नीडर लिया यहां पे लगेगा इस तरह तो यह आप मार्केट छे लया सबिसे यह मेरेको धक्रौ 962 पड़ा था चल कना फिला इसको य अपर फिट कर दोगा कि कि यहां पर आप दिज़ को कि यह पर थे इसकते हैं ने तो इसको में लगाने हुल्स के इसकते हैं जो जैलें के अर दूज ब्लू इसकु ज़ले और यहांञे मैं पर improvements कि देंदेटरिश थे आप देव कर दो जलेगा और चीने ही 50 शाहंव को ही 500 रुपिस का उसे बाद ये मैंने LED स्ट्रिप लिए तो ये रेड कलर जलती इसको में पीछे लगाऊंगा चलिए सब जो समान इसको में फीटिंग कर देते हैं तो यहां पर देख सकते हैं यहां पर हमारा कार्बुरेटर पेटरल पोप यहां पर मेरा सब कुछ वायरिंग कम्पीड हो गया है तो यह भी आप ओनलाइन खरी सकते हैं उनलाइन भी मिलता है तो फिर इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देदूँगा तो यहां से भी आप खरी सकते हैं तो चलिया भी फिलाल में यहां पर फिट कर दूँगा लगा के यहां पर मैंने एक मिटर लिया है तो यह कोई भी गाड़ी में यूज होता है यह इस्पेशली मोडिफिकेशन के लिए यूज होता है तो यह मेरे को 800 पेगा पड़ा था लेंप इतना बड़ा लगा है यहां पर यहां पर बी उसके बाद जो मीटर का तो होल रहता है एक यहां पर यहां पर लगा के मैं इससे टाइड कर दूँगा जिससे मीटर जो हिले का निए और फिक्स हो जाए है इस तरह जो है पूरी गाड़ी में दिख रहा है तो यहां अच्छा लूप में लगा इसको तो यहां पर आप देख से भी थोड़ा लगा रहे है तो यहां पर यहां पर फिलाल रेडियम लगाँगा तो इसके आज बाज मेरा साइड लाइट लगे और यह जो नंबर प्लेट है यहां पर इस तरह लगे तो चलिए पहले इस पर हम र हमारा जो नंबर प्लेट है यहां पर लग गया नंबर प्लेट बर लगे बाद यहां पर देख लिखते हैं हमारा लाइट स्टाइड लाइट यहां पर सब लग गया तो यह देख सकते काफी अच्छा लग रहा है तो यहां से मैंने कट करने बाद यहां से तो इतना साइले प्रश बाड़ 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 जरा बाड़ झाल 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 तो यहां पर आप देख सकते हैं हमारी गाड़ी जो पूरी कम्प्रीट हो गई है तो इसमें बहुत लोग को डाउट रहता है कि इसमें आटी वाले पकड़ेंगे कि नहीं पकड़ेंगे क्योंकि यह जो गाड़ी मेंने मोडिफिकेशन किया है इसमें पूरा तो नहीं बोलू आप रूट से रूट के खिलाप जैसे कि और थोड़े ठोड़े और भी चीज़ें तो चली आपको बता देता हूं अगर आप अगर कोई भी लाइट लगा रहे हो तो आगर आप आप आपको रूट लगा रहो तो अगर आप को आदियो तो यह घडॉर ही लगा रहा है तो उसके अंदर आपको यलो लाइट ही below लगा सकते और आपको यलो कल्री यूज़ करना पड़ेगा और लंदर रखा है जो इसे कर ब्लेक और वाइड दिया है या ब्लेक और रेड दिया है तो कोई भी कलर दिये तो वह कलर की हिसाब से आप अपने गाड़ी को ग्राफिक्स लगा सकते हो या कलर चेंज नहीं कर सकते हो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो इस टाइप के मतलब आपके जो कलर दिया होगा ब्लेक एंड वाइड जो भी आप लिखा होगा तो वह कलर आपको देखने के बाद जो करते हैं साइलेंसर निकाल देते हैं नहीं तो फिर ऐसा साइलेंसर लगाते हैं जो लिशान और एर पॉलिशन बहुत ज्यादा करते हैं तो हमको यह बात का बहुत ध्यान रखना है कि हमको अगर नहीं निकाले साइलेंसर तो ठीक है अगर निकालते भी एता है तो हमको ऐसा पॉलिशन भी बहुत ही कम करता है तो इसकी साफसे अगर आप लगा है तो ऐसा लगा है कि आपको मतलब आटी वाले पगड़े भी तुनको पता ना चले कि आपने अलग से कोई सालेंसल लगा है और उसको एकदम अच्छे से लगा है और इतनी बात के ध्यान रखें कि उसमें आप लगा है तो आपको नहीं करते हैं तो आपको नहीं कर सकते हैं जो रखना आट नहीं करकेका प्टेकर इसलेंसार,ाच बाह लगा है एक पर्मिशन को पर्मिशन है वो A.R.A.I. मतलब आटोमोटिव रिसर्ट असोशियेशन ओफ इंडिया तो इसी संसा को गॉर्मेंट ने पर्मिशन दिया है कि यह अपने गाड़ी को चेंज कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं लिकि यह हम नहीं कर से लगभग आपको देही दिये उमीद आपको हमारे वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करिए शेर करिए शेर करिए सब्सक्राइब करिए आज के लिए इतना ही फिर में लेंगे नेक्स वीडियो में